Hi folks, welcome back to Gummy Kirti channel. आज जो मैं आपके लिए जॉब लाई हूँ वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, क्योंकि यहाँ पे आप कहीं से भी काम कर सकते हैं। Work From Home है प्लस वर्क फ्रॉम एनीवेयर, कहीं भी हैं आप, कैफ़े में बैठे हैं या इंडिया के किसी भी कोने में बैठे हैं, आप ये काम कर सकते हैं अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं। और ये कोई कॉलिंग जॉब नहीं है, कोई कस्टमर सर्विस वाली जॉब नहीं है, बहुत ही अलग हट के प्रोफाइल है और यहाँ पे ज़्यादा स्किल की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नो स्किल रिक्वायरमेंट, प्लस यहाँ पे बस आपको हिंदी आना ज़रूरी है। अगर आपको हिंदी आती है तो आप एलिजिबल हैं यहाँ पे काम करने के लिए। और अच्छी बात क्या है कि अगर आप पार्ट टाइम अर्निंग करना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा है, क्योंकि अगर मैं बात करूँ कि आप एक घंटे में कितना पैसा कमा सकते हैं तो हज़ार से पंद्रह सौ रुपीज़ आप कमा सकते हैं। यहाँ पे कोई फ़ीस की ज़रूरत नहीं है, किसी को भी कुछ भी पेमेंट नहीं देनी है। इसी टाइम बता रही हूँ क्योंकि बहुत सारे जो लोग हैं वो वो ऐसे ट्रैप में फंस जाते हैं और पेमेंट कर देते हैं जॉब लगवाने के लिए। तो प्लीज़ किसी को भी पैसा नहीं देना है, खासकर इस जॉब में एंड अदर जॉब में जहाँ पे भी आपसे पैसा मांगा जा रहा है तो समझ लेना कि फ़ेक है एंड आपको ना ही अपने पैसे वापस मिलेंगे ना ही जॉब मिलेगी। तो किसी को भी पैसा नहीं देना है जॉब लगवाने के लिए। अगर आपके पास स्किल है तो आपको जॉब आसानी से मिल जाएगी विदाउट एनी फीस, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बस छोटा सा टेस्ट देना है, कोई Interview नहीं है एंड आप यहाँ पे काफ़ी अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं पर मंथ। अगर मैं बात करूँ कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं एंड अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की तरफ से है ये जॉब, ठीक है। बहुत सारे पोजीशन की हायरिंग कर रहा है ये इंस्टीट्यूट, तो यहाँ पे आप इस प्रोफाइल में अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो मैं आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगी कि और कौन सी जॉब में आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको लेके चलती हूँ एंड मैं सारी डिटेल्स आपको बताती हूँ इस जॉब के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना and subscribe to Gummy Kirti channel ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहें, ठीक है। अब मैं आपको लेके चलती हूँ एंड बताती हूँ प्रोफाइल क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Spire Lab IISc, Indian Institute of Science has taken initiative to create resources for speech technology development such as automatic speech recognition, ठीक है। यहाँ पे जो आपकी प्रोफाइल है यह है speech recognition and agriculture and finance for the poor in India. Speech recognition आपको यहाँ पे काम करना है। यहाँ पे बेसिक कंप्यूटर स्किल्स आपको आना चाहिए, प्लस टाइपिंग स्किल्स आना चाहिए। Should be able to read and understand native language. यहाँ पे नेटिव लैंग्वेज मतलब जो कि जो भी लोकल लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए। हिंदी है या कोई साउथ की लैंग्वेज है या नॉर्थ इंडिया की लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए, जहाँ भी जिस लोकेशन में भी आप रहते हो। You must have laptop and desktop या आपके पास स्मार्टफोन होना चाहिए। Good knowledge of Google Docs, Google translate ट्रांसलिटरेशन, ये सारे जो ऐप्स एंड टूल्स हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। इनके बारे में पता करने का बस दो सेकंड का काम है। गूगल पे जाओ और ये आप जो टूल हैं इनका नाम कॉपी पेस्ट कर सकते हो। This work can be done from anywhere, तो वर्क फ्रॉम ऑफिस नहीं है, Work From Home है, कहीं से भी आप घर बैठे बैठे ये कर सकते हो या कहीं और बैठे हो तो भी आप ये काम कर सकते हो। क्वालिफिकेशन क्या है? अंडर ग्रेजुएट है। अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं करी है, अगर आप ट्वेल्थ पास ही हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने कर रखी है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। फ्रेशर हो या एक्सपीरियंस हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बेसिक रेम्यूनरेशन, ठीक है, पेमेंट की बात करते हैं, rupees five hundred for twenty minutes, ठीक है, तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी फोर्टी मिनट्स आप करते हैं तो हज़ार रुपये आपके वैसे ही बन जाते हैं। एंड मैंने वही स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में बताया था आपको कि अगर एक घंटा आप काम करते हैं तो हज़ार से पंद्रह सौ रुपीज़ आप यहाँ से कमा सकते हैं एट अ प्रोरेट बेसिस, ठीक है। आपको जॉब डिस्क्रिप्शन एक बार मैं आपको, A set of topics will be given to you and the task will be to read, understand and get familiarized with the given set of topics in agriculture, finance and general domain. You have to then converse, talk to people in the local uh, dialect of the chosen language. ठीक है, आपको क्या करना है, आपको एक टॉपिक दे दिया जाएगा एंड उसके बारे में आपको रीड करना है, अंडरस्टैंड करना है एंड समझना है कि एग्जैक्टली इस टॉपिक में क्या क्या है, ठीक है। फिर आपको ये टास्क दे दिया जाएगा कि जो भी फार्मर्स हैं, ठीक है, या पुअर हैं, उनको उस टॉपिक के बारे में समझाना है थ्रू रिकॉर्डिंग, ठीक है। आपकी रिकॉर्डिंग होगी और अच्छे शब्दों में, क्लियर शब्दों में, और ऐसे समझाना है कि दूसरे को समझ आए। An interested candidate need to go through a pilot task and will be selected for the job only if they are found to perform satisfactory. ठीक है, यहाँ पे आपको टास्क दिया जाएगा, जब आप सबमिट करोगे फिर आपको टास्क दिया जाएगा। टास्क अगर आप अच्छे से करते हो तो ही यहाँ पे आपका सिलेक्शन होगा। अब यहाँ पे अगर आपको अप्लाई करना है तो क्या करना है, ये जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, यहाँ पे जाके clear here to apply now पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद ये फॉर्म है, ये फॉर्म आपको फिल करना है। फॉर्म में ईमेल आईडी आप फिल करोगे, basic details, first name, last name, date of birth, communication address, name of your native place, district, pin code, how many years of have you stayed in native place, जहाँ भी अभी आप रह रहे हो, name of your current place, district, pin code of your current place, since how many years have you been staying in current place, अगर सेम है तो सेम ही डाल दो। मदर टंग, नेटिव लैंग्वेज क्या है आपकी, यहाँ पे चूज़ करना है। Designation, organisation, put your latest CV link, यहाँ पे सीवी लिंक आपको uh, क्लिक करना है। आप सीवी लिंक कैसे वो करोगे, आप गूगल डॉक्यूमेंट में अपना सीवी अपलोड कर सकते हो, ठीक है। वर्ड डॉक्यूमेंट में या पीडीएफ में है आपका जो रिज्यूमे है तो आप उसको अपलोड कर देना गूगल डॉक्स में। फिर गूगल डॉक्स में वहाँ पे आप जनरेट कर सकते हो लिंक और यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो।
What according to you makes you best fit for this task of recording transcription, ठीक है। Please choose the preferred language. If you are selected for this job, write the name of place, district where you will carry out the task. Uh, if you are selected for this, uh, job, which pin code you will carry out the task, I understand, और ये है, और फिर सबमिट करना है, ठीक है। यही सारे जो क्वेश्चंस हैं इनका यहाँ पे आंसर आपको फिल करना है। उसके बाद, uh, ये जो एच आर हैं वो देखेंगे कि क्या-क्या आपने फिल किया है और फिर आपको सिलेक्ट करेंगे on the basis of answers जो आपने इन क्वेश्चंस के आंसर्स दिए हैं, ठीक है। अच्छी प्रोफाइल है और भी, अ, काफ़ी सारी प्रोफाइल है, मैं आगे आने वाली वीडियो में आपको बता दूंगी कि और क्या-क्या प्रोफाइल हैं, ठीक है। So till my next video, bye folks, take and have amazing day.